सिवनी के बाद जबलपूर में गौ हत्या का मामला सामनिया है गौवन्ष का कटा हुआ सिर मिलने से हडकंप मच गया बश्रंग दल के कारिकर्टाओं ने कटंगी थाने का घिराव किया है ग्राम मोहला के समीप गाय का कटा हुआ सिर मिला कटंगी थाना शेत्र का ये पूरा मामला है तो बतारी कि जैसे ही लोगों ने गाय का कटा हुआ सिर आपर देका लोगों में हडकंप मच गया और जल्द से जल्द लोगों ने पुलिस को सुचना दे जिसके बार पुलिस के तमाम जो अधिकारी है वो इस वक्त मौके पर मामला ये इस वज़ा से भी हो जाता है क्योंकि मद्परेश में लगतार ये खबरे सामने आ रही है इसके पहले सीवनी से सामने आई थी और अब जबलपूर से भी बिलकुल ऐसी खबर निकल कर सामने आ रही है सबसे बड़ा सवाल तो यहां पर यह है कि अब इस पर क्या ए करके मद्परेश के मुख्मांटी डॉक्टर मोहन यादो का नाम भी मद्परेश के मुख्मांटी डॉक्टर मोहन यादो ने भी इस पर बयान दिया था उन्होंने साफ तर पर कहा था कि दोश्यों पर कड़ी कारवाई की जाए गया आपको बता रहे कि इसके पहले विशु और लगतारी समधाईश दे रहे हैं लोगों को कि इस पूरे मामले पर एक्शन लिया जाएगा वो आगे क्या एक्शन लेते हैं यूकि प्रदेश में लगतार ऐसी खबरों के सामने आने से कई सवाल खड़े होना लास्मी है तो सिवनी के बाद जबलपूर में गौहत्या का ये मामला सामने आया संसनी केचव ये मामला है जैसे ही लोगों ने गाय का कटा हुआ सेरी आपर देखा लोगों ने तुरांती पुलिस को इसकी सुषना दी और इस पूरे मामले पर कड़ी कारवाई की मांग भी आपर की गई तो बतारी कि पुलिस के जुआला दिकारी उन्होंने कुछ संदही आरूपियों को गिरफतार भी किया है जिन से पूस्ताच की जा रही है और पूस्ताच में आगे इस पूरे मामले को लेकर कई बड़े खुलासे होने की उमीड भी जो ताइच वा रही है आपको बतारी कि प्रदेश में जिस सरीके से लगतार खबरे सामने आरी कईन अकेन के ताज जोरे हुए है और चले, ज्यादा जोआनकारी के लिए अमारे समवाद दाता अभिशेक इस वक्त हमारे साथ लाइफ जो चुके है literal अभिशेक लगतार प्रदेश में एसी खबरे सामने आरी कई सब्सक्राइब गाउं के सारज पर गोरी में भरे गौवन के इस पर गाउंगे वह देखा था और उसके बाद पूरे मामनी जिस्तों कि नारा कथ ही नहीं तारे का रहा हुआ हुआ है जो है टक्पे हो गए के पुलिस मोवें पर पोची और से पहले जाय जो कता हुआ जो कता हुआ हुआ है उसे ने लिए ने ने भाद पर प्रसास कि एक्लाब नारे बाद भाद से पर नोशी है उन्पर कारवाई करने दी मांगी लगातार तार नो कारकरता हैं वो पर गोवसर जो बी दोसी होंगें पर परीगारवाही की जाईगी लिए अगर कुसी होचक है इसे नाम बता बजन गर करताओं नो जो कटनी थाना चेश्रे के पूर्व में वो तक्सरी पी ते मामिले में जो आरूपी रहे हैं उने ते चार आरूपी तो इने पुलिस में हिरासत में ने अ प्रवसी जो बनाया गाय कि जाए तो लिए अगर कोई गायों को लिखाना बनाता है तो उसके ज्राप तरीकारवाही की जाएगी अब यह अब बहुता है लिए प्रोशी जो जिला है कि यहां पर पतास्त जादा गौववाई की एकर उने तक उने नजीमत भी लिए और उस अब लोश आज जकन आकराना बाद मोर्स पर छखरा थे लिए राज असे मेरी जो जो आफिफ Eyes और और सब्सक्रावागा में téञे लिए तो लगतार देखा हूए किस पूरे मामने पर कारवाई की जो- impose देखने वाली बात होगी क्या एक्षन आगे लिया जाते हैं क्योंकि प्रदिश में लगतारी मामने सामने आ रहे हैं बॉर्बर शुप्या तमाम जानकार के लिए अचले इस पूरे मामने पर एसपी का क्या कहना है अब आपको सुनाते हैं ग्राम मोहला के पास आज एक बोरी में एक जानवर की लाज जैसे मिले थी तेब उसका पोश्वाटम कराया गया तो वो नट निकला जो छोटा बचड़ा होता है तो देखे ये तीन तस्विर इस वक्त हम आपको टीविस्किन पर दिखा रहे हैं जिससे आप मधपरिश में हो रहे हैं सरके के मामने को समझ सकते हैं पहली तस्विर आपको दिखा रहे हैं जो कि सिवनी से है दूसरे तस्विर मुरैना से और तीसरी जबलपूर से है जिसके बारे में हमारे समगताता कुजिर पहले में जोणकारी भी दे रहे थे लगतार जो इस सरीके के मामने सामना रहे हैं इसके पहले विश्विंदु परिशार बच्रंदल के कारिकरताओं ने खाने का घिराओ भी किया था और इस सरीके के बढ़ते मामनों को लेका सक्ट एक्षन की मांगी तो उनका ये कहना था कि अगर एक्षन इस पर नहीं ले जात करते हैं और इसके बाद पुलिस ने आश्वासन दिया है कि इस पूरे मामले पर आगे कारवाई की जुआएगी तो आपको बता रहे कि अगर बात करें जबलपूर की तो यहां पर चार लोगों की गिरफतारी भी हुई है जिन से पूस्ताश आगे की जुआ रही है